दोस्तों aptoide tv app के बारे में तो आप सभी जानते होंगे, मैंने पहले भी अपनी वीडियोस के अंदर कई बार aptoide tv app के बारे में आपको बताया है। aptoide tv दोस्तों एक तरह से गूगल प्ले स्टोर की तरह ही काम करता है, जिसमें आपको वो सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं जो आपको ऑफिशियल गूगल प्ले स्टोर पर नहीं मिलती हैं। लेकिन दोस्तों हम aptoide tv app के अंदर ऐप्स को तो इंस्टॉल कर लेते हैं, लेकिन इनको अनइंस्टॉल करने का ऑप्शन हमें aptoide tv के अंदर कहीं पर भी नहीं मिलता है। तो आज इस वीडियो को आप बिना स्किप किए पूरा जरूर देखा, क्योंकि मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपनी aptoide tv एप्लीकेशंस को अनइंस्टॉल कर सकते हैं। ऐसा इसलिए दोस्तों क्योंकि जो भी ऐप हम अपने aptoide tv में इंस्टॉल करते हैं वो सारी ऐप्स हमारे यहाँ ओपन में नहीं आती हैं, तो इनको अनइंस्टॉल करने में हमें दिक्कतें आती हैं। तो यहाँ पर मैं आपको दो ऑप्शन बताऊंगा कि आप कैसे उनका यूज करके aptoide tv एप्लीकेशंस को अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो ज्यादा देरी ना करते हुए दोस्तों जल्दी से शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों किसी भी ऐप को अनइंस्टॉल करने के लिए आपके पास दो तरीके हैं। सबसे पहले तो जो भी ऐप आप अनइंस्टॉल करना चाहते हैं, मान लीजिए मैं इस सेट ओरिएंटेशन ऐप को अनइंस्टॉल करना चाहता हूं, तो यहां पर मुझे कहीं भी कोई ऑप्शन नहीं मिलता है कि मैं इसको अनइंस्टॉल कर सकूं। उसके लिए आपको ऊपर सर्च पर जाना होगा और यहां पर आपने टाइप करना होगा सेट ओरिएंटेशन, या मतलब कि आपको एक बार फिर से इस ऐप को सर्च करना होगा। तो जैसे ही आप यहां पर सेट ओरिएंटेशन पे क्लिक करेंगे आपको नीचे यहां पर ऐप नजर आ जाएगी, आपने इसको यहां से ओपन करना है और उसके बाद आप देख सकते हैं यहां पर आपको दो ऑप्शन मिल रहे हैं, पहला है ओपन का और दूसरा है अनइंस्टॉल का। आप यहां से अनइंस्टॉल पे क्लिक करके इसको अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो हो गया पहला तरीका। अब मैं आपको बताता हूं दूसरा तरीका कि अगर आप इसको ऐसे सर्च करके ऐप को अनइंस्टॉल करना नहीं चाहते हैं तो उसके लिए आपको अपने android tv या फिर mi box four के या फिर एम आई टीवी स्टिक के अंदर एक ऐप को इंस्टॉल करना होगा जिसका नाम है ए एन एक्सप्लोरर। तो आपने इस एक्सप्लोरर को यहां से इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपने इंटरनल स्टोरेज पर क्लिक करना है और यहां पर आपने इसको अलाउ कर देना है। तो अभी हमारे सामने जो इंटरनल स्टोरेज है वो ओपन हो चुकी है। उसके बाद आपने यूजर एप्स पर जाना है और यहां पर आपको वो सभी एप्लीकेशंस मिल जाएंगे जो आपके android tv या फिर mi box four के के अंदर इंस्टॉल्ड होंगी। आप यहां से उस ऐप को सिलेक्ट कर सकते हैं जिस ऐप को आप अनइंस्टॉल करना चाहते हैं। मान लीजिए मैंने डब्ल्यू पी एस ऑफिस को यहां से सिलेक्ट कर लिया, मैं इसको अनइंस्टॉल करना चाहता हूं। तो आपने इसको एक बार यहां से अपने जो रिमोट का ओके का बटन होता है उसको प्रेस करके रखना है, तो ये जो फाइल है वो सिलेक्ट हो जाएगी। उसके बाद आपने ऊपर टॉप पर जाना है और यहां पर आप देखें डिलीट का बटन आपको मिल रहा है, आपने इस डिलीट के बटन को यहां से दबा देना है। तो यहां पर आपसे पूछा जाएगा कि do you want to uninstall this app, आपने यहां से इसको ओके कर देना है।
तो अभी आप देख सकते हैं दोस्तों डब्ल्यू पी एस एप्लीकेशन हमारी हमारे android tv के अंदर से अनइंस्टॉल हो चुकी है। अब ऐसे ही अगर मान लीजिए मैं डी you recorder को अनइंस्टॉल करना चाहता हूं तो मुझे यहां से इसको ओके के बटन को प्रेस करके रखना है, तो ये सिलेक्ट हो जाएगा और उसके बाद आपने यहां से डिलीट पे क्लिक करना है और यहां से ओके कर देना है। तो हमारी जो ये डी you recorder app है ये भी अनइंस्टॉल हो जाएगी। अभी मैं आपको फिर से एक बार अपने aptoide tv ऐप के अंदर लेकर चलता हूं और वहां पर आपको दिखाता हूं कि ये दोनों जो हमारी एप्लीकेशंस हैं वो अब अनइंस्टॉल हो चुकी हैं। यहाँ से आपने माई ऐप्स में जाना है। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा व्हाट्सएप है, गूगल मीट है, जीमेल है, क्रोम है, जूम ऐप है, जियो टीवी है और फास्ट कास्ट है। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी जो W P S office application थी वो यहाँ पर अब नहीं है और ना ही हमारी डी you recorder है। तो दोस्तों इस तरह करके ये जो हमारी एप्लीकेशंस हैं वो आप दो तरीकों से अनइंस्टॉल कर सकते हैं। या तो ऊपर सर्च पे क्लिक करके उस ऐप को सर्च करके अनइंस्टॉल कर लीजिए, या फिर आप एक एक्सप्लोरर इंस्टॉल कर लीजिए जिसका नाम है एन एक्सप्लोरर, और उसके जरिए आप ऐप्स को अनइंस्टॉल कर लीजिए। तो दोस्तों आशा करता हूं आपको इस वीडियो के अंदर दी गई जानकारी पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाता रहता हूं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।